This video is sponsored by V-Guard.
जो कि लगातार election खत्म होने के बाद से, मतलब काउंटिंग खत्म होने के बाद से इस खबर को फॉलो कर रहे हैं। सुकेश बताएंगे कि BJP के खेमे में तीनों सीएम चुनने की जो प्रक्रिया चल रही है तीन राज्यों में अलग-अलग, उस पर सुकेश क्या है, क्या चल रहा है BJP के खेमे में, सस्पेंस क्यों है इतना?
वो सस्पेंस होना ही है। जब विधायक दल की एक औपचारिक बैठक होगी, उसके बाद वो बात शीर्ष नेतृत्व तक पहुंचेगी, उसके बाद जब कोई फैसला होगा तो इसमें समय लगता है और तब तक सस्पेंस बना रहेगा। और मैं बार-बार कहता हूं कि जो ये नई BJP है, नियो BJP, उसमें टॉप बहुत हैवी है। उनके दिमाग में बहुत, चूंकि पॉलिटिकल सर्किल में ये कोनोटेशंस बहुत नॉर्मल हो गए हैं कि नंबर वन को मालूम होगा, हाँ, फिर नंबर टू, नंबर थ्री को पता लगेगा और फिर जाकर पार्टी में पता लगेगा। तो तीनों राज्यों में जीतने के बाद, चूंकि सभी राज्य narendra modi के नाम पे लड़े गए थे चुनाव, तो उन्हें तय करना है कि सीएम कौन होगा। लेकिन आ, कुछ चीजें, चूंकि मैं, आपने कहा कि मैं फॉलो कर रहा हूं, तो हाँ फॉलो करने की कोशिश कर रहा हूं, सारी जानकारियां मिले ये जरूरी नहीं है, आजकल कम मिलती है।
हम्म, हाँ,
आ, ये जानकारी मेरे पास ज़रूर है, मैंने दो दिन पहले ट्वीट किया था। मुझे लगता है कि मैं, मेरे पास ये जो जानकारी है वो सही है कि शिवराज सिंह का नाम फाइनल है। पहला स्टेट जहां
Rahul, Rahul.
तन के साथ मन को जगाओ वी गार्ड वाटर हीटर्स के संग। We guard.
शपथ ग्रहण होगा वो मध्य प्रदेश होगा। ये दो तीन दिन के अंदर होना चाहिए। शिवराज सिंह चौहान वहां शपथ लेंगे, वहां, अ, उनके नाम पर कोई संशय नहीं है। आ जाइए छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ में दो तीन नामों की चर्चा है, चूंकि वो नाम पब्लिक डोमेन में है इसलिए, अ, या तो दोहरा भी दूं। वहां साहू समाज के लोग बहुत ज्यादा हैं, अरुण साव वहां प्रदेश के अध्यक्ष हैं, तो संगठन का उनका अनुभव है, उनका नाम बहुत तेजी के साथ चल रहा है। चौबीस में चुनाव हैं, तो उस लिहाज से भी किसी ऐसे व्यक्ति को बताना, बनाना जो चौबीस में पॉलिटिकली फेचिंग हो, ये ज़रूरी है, इसलिए उनका नाम बहुत प्रमुखता के साथ चल रहा है। दो तीन नाम जो और सामने हैं वो बलिराम कश्यप के एक लड़के हैं, केदार कश्यप, उनका लंबा अनुभव है, वो BJP सरकार में मंत्री रहे हैं। अ, बलिराम कश्यप तो बड़े नेता थे, अनडिवाइडेड मध्य प्रदेश के भी नेता थे, जब छत्तीसगढ़ बना उसके बाद भी सांसद बने, तो उनकी वो पॉलिटिकल लेगेसी भी है, उनका एक अनुभव भी है गवर्नेंस का, तो उनका नाम लिया जा रहा है। वैसे अनुभव कम है, अ, एक महिला केंद्रीय मंत्री, लेकिन उनका नाम भी लिया जा रहा है। मुझे नहीं मालूम कि क्या महिला पे और आदिवासी पे ये दाव दाव खेला जाएगा।
दाव खेले।
वहां साहू क्या
दो महिलाएँ भी हो सकती है क्या? दो महिलाएँ भी सीएम हो सकती हैं क्या तीन में से?
आ, ये भी आ, कह सकते हैं आप कि नारे देखिए ये नैरेटिव, पॉलिटिकल नैरेटिव गढ़ने में BJP का जवाब नहीं है, उसको परकोलेट करके नीचे तक फैलाने में उनके पास जो आ, जो स्ट्रेंथ है, जो आर्मी है, वो बहुत बड़ी है।
क्योंकि महिला वोटर इंपॉर्टेंट हो गई ना बहुत। हाँ।
तो वो ये कह सकते हैं कि जो नारी वंदन अधिनियम, बड़ा डिफिकल्ट नाम रख दिया है, मतलब वो आरक्षण की जो व्यवस्था की है हाँ।
हाँ।
उसमें हमने आज से ही कर दिया, तीन में हो सकता है कि दो जगह मुख्यमंत्री महिलाएं हो जाए। तो
या एक तो होनी ही होनी चाहिए, क्योंकि अगर 33 प्रतिशत आरक्षण दिया है तो तीन में से एक दे दिया तो संदेश ये हो जाएगा कि देखो हमने शुरू कर दिया।
देखिए हरियाणा में कोई जाट कोई होना चाहिए था, लेकिन खट्टर साहब हो गए।
हाँ।
मुझे एक बड़े नेता ने कहा, सुकेश तुमने सुना खट्टर, अब नाम नहीं बताना चाहता हूं कौन बड़े नेता हैं।
हाँ।
अब कोई किसी मराठा को होना चाहिए था महाराष्ट्र में, लेकिन फडणवीस हो गए।
हाँ।
तो ये out of the box, away from the box idea narendra modi और उनकी जो किचन कैबिनेट है उनके दिमाग में आती है। कहा यह जा सकता है कि हां इसमें एक कम से कम तो महिला होंगी, तो वो मतलब छत्तीसगढ़ में होंगी।
हाँ, या राजस्थान।
एक नाम जो मैं और ऐड कर दूं जिनका नाम चल रहा है वो विष्णुदेव साई है। लेकिन सबसे ज्यादा वहां वोटर जो है वो साहू समाज के आते हैं, इसलिए कहा जा रहा है कि उसको ध्यान में रखते हुए, 24 को ध्यान में रखते हुए हो सकता है कि अरुण साव का नंबर लग जाए।
ओके।
राजस्थान का जिक्र आपने किया कि बहुत सारी विधायकों से वसुंधरा मिल रही है। अब ये this doesn't go well well with the BJP, with the neo BJP की अगर कोई अपनी स्ट्रेंथ दिखाने की कोशिश करे तो वो बहुत अच्छे लाइट में यहां नहीं लिया जाता।
हम्म
लेकिन ये बात जरूर है कि पैन राजस्थान की अगर आज भी कोई लीडर है तो वो वसुंधरा है। वसुंधरा की स्ट्राइक रेट अच्छी बताई जा रही है, उनका गवर्नेंस का एक अनुभव भी है और 24 भी नजदीक है, तो उसको देखते हुए क्या 24 तक ये कॉम्प्रोमाइज होगा क्या कि वसुंधरा को बना दिया जाए? मैं सिर्फ स्पेकुलेशन की बात कर रहा हूं। छत्तीसगढ़ और राजस्थान के बारे में श्योर शॉट कहना मुश्किल है, लेकिन वसुंधरा के अलावा जो और नाम चल रहे हैं, अब उसमें तो एक योगी जी है, राजस्थान की योगी जी, उनका भी नाम चल रहा है।
हाँ।
हालांकि मुझे शक है कि आ, उन्हें बनाया जाएगा, मैं मैं निगेट करके चल रहा हूं कि वो नहीं होंगे। राजस्थान में उस नैरेटिव की जरूरत नहीं है जो उत्तर प्रदेश में थी, जिसकी वजह से योगी जी को बनाया गया।
हाँ।
तो मैं उनका नाम काट के देखता हूं। दिया कुमारी किसी नई महारानी को बनाने का मुझे नहीं लगता है कि दिया कुमारी भी बनाई जाएंगी, तो बच गया कौन? सीपी जोशी हो सकते हैं। वो ऐसे वक्त में अध्यक्ष बने जब BJP में वहां बहुत हंगामा था और वो पूरी BJP को साथ लाने में, वसुंधरा को भी साथ लाने में कामयाब हुए। तो एक डार्क हॉर्स हॉर्स वो हो सकते हैं।
गजेंद्र शेखावत गजू बना के नाम से जाने जाते हैं, उन्होंने वो गहलोत के क्षेत्र से भी आते हैं, तो कहा जा रहा है कि नहीं केंद्र से उनको वहां भेजा जा सकता है, लेकिन ये सब कहा जा रहा है। मैं पक्का कह दूं कि किसी के पास अभी कोई पुख्ता जानकारी कम से कम मेरे पास नहीं है। मैं नेकआउट करके मध्य प्रदेश में कह सकता हूं क्योंकि किसी बड़े नेता ने ये फिलर मुझे दिया है कि वहां के लिए गो अहेड दे दिया गया है और इसीलिए शिवराज जो है वो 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 काफी कॉन्फिडेंट दिख भी रहे हैं और जो नंबर्स उनके पास हैं और जो चूंकि वो इनकम्बेंट सीएम रहे हैं रहे थे, तो लॉजिकल कंक्लूजन पे मैं ये पहुंचता हूं कि उनको वो चेयर डिनाई नहीं की जाएगी।
Okay.
This video is sponsored by V-Guard.